जिस बारे में पुरा देश चर्चा कर रहा है उसके इतिहास की बात इस वीडियो में करते हैं आप देख रहे हैं आरजे कार्थिक एक्स्टराज सकंद पुरान के काशी खंड के 1500 शलोकों में काशी नगर का महिमा मंदन किया गया है भगवान शिव एक्स्लोक में कहते हैं कि तीनों लोकों से समाहित एक नगर जिस में स्थित मेरा निवास प्रासाध है उसका नाम काशी है जिससे बनारस और वारा नसी के नाम से भी जाना जाता है काशी खंड के 34 वे अध्याए में ग्यान वापी के माहत्मी की बात की गई है ग्यान वापी को काशी का मूल केंद्र बताया गया है पुरानों के नुसार ग्यान वापी की उत्पत्ती तब हुई जब धर्ती पर मा गंगा नहीं थी और इंसान पानी की बूंद बूंद के लिए तरस्ता था तब भगवान शिव ने स्वेम अपने अभिशेक के लिए त्रिशूल चला करके जल निकाला और यहीं पर भगवान शिव जी ने माता पारवती को ग्यान दिया इसलिए इसका नाम ग्यानवापी पड़ा और जहां से जल निकला उसे ग्यानवापी कुंड कहा गया ग्यानवापी दो शब्दों के मेल से बना है ग्यान और वापी जिसका अर्थ है ग्यान का तालाब दरसल ग्यानवापी मस्जिद जिसे कहा जा रहा है उस परीसर के अंदर एक कुवा है जिसको ग्यानवापी कहा जाता है और जो कथित मस्जिद है और जो नया काशिय विश्वनाथ का मंदिर जो कॉरिडोर बनाया गया है उसके बीच में दस फीट का गहरा कुआ है जिसे ग्यान वापी कहा जाता है। जिसके बारे में कहा जाता है कि ये काशिय विश्वनाथ मंदिर के पास ही है। कम पित्वा पुनर जन्मना विद्धिते इसकार थी है कि प्राचिन विश्विश्वर मंदिर के दक्षन भाग में जो वापी है उसका पानी पीने से जन्म मरण से मुक्ती मिल जाती है। उपास से संध्याम ज्यानों दे यत पापम काल लोप जम शनेन तद पाकृत्य ज्यानवान जायते नरा। अर्थात इसके जल से संध्यावंदन करने का भी बहुत बड़ा फल है इससे भी ज्यान उत्पन होता है और पाप से मुक्ती मिल जाती है। अपने अविमुक्तेश्वर स्वरूप को स्नान कराया था काशी की ग्यान वापी का जल मुक्ती देने वाला है। जल पुराणों में इसे ग्यानों दे तिर्थ की रूप में कहा गया है। पराणों में कहा गया है कि जो मरना सन पराणी याने कि मरने जा रहा है जिसकी मौत आ चुकी है निकट वापी के पास बैट करके समीव बैट करके अपनी गोद में उसके सिर को रख कर तारक मंतर का अगर जाप करता है तो उसके उसका पुनर जन्म नहीं होता है का जाते है कि क अगवान विश्विश्वर जी का दर्शन करते थे, यही वो क्रमें जो की लिकित रूप में मिलता है। इस आधार पर यह का जाता है कि मंदिर विद्वन्थ से पहले यह प्रक्रिया चलती चली आ रही थी। गुरू चरित्र के वर्णन से माना जाता है कि जो ग्यानवापी परिसर में मिला वो फवारा नहीं है। गुरू चरित्र की इन चौपाईयों में ग्यानवापी के बारे में उल्लेख है। यह तस्वीर गरंत की कौपी से ली गई है जो आप यहाँ देख रहे हैं। अब बात करते हैं ग्यान वापी के इतिहास की, जो हजारों साल पुराना माना जाता है। ये मंदिर गंगा नदी के पश्ची में तट परहे का जाता है कि इस मंदिर का दोबारा निर्मान ग्यारवीं सदी में राजा हरिश्चंद्र ने करवाया था। ग्यारा सो चौरानवे इस्वी में मुहमद गौरी ने से धस्त कर दिया था, परंतु मंदिर का पुनर निर्मान करवाया गया, 1447 इस्वी में से एक बार फिर से जौनपुर के सुल्तान महमूद शाह ने तुलवा दिया। इतिहास के पन्नों में अगर आप जहांकेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि काशी मंदिर के निर्मान और तोड़ने की घटनाय ग्यारवी सदी से लेकर पंदरवी सदी तक लगातार चलती रही। पौरानिक साक्ष ये कहते हैं कि श्री काशी विश्वनात मंदिर ग्यान कूप के उत्तर की भाग में स्थे थे और इस मंदिर को 1194 से 1669 इसमी के बीच में कहीं बार तोड़ा गया। सबसे पहले विश्वनात मंदिर को 1194 में मुहमद गौरी ने लूट करके द्वस्त कर दिया। को जो है श्रेद दिया जाता है। जिन्होंने 1585 इसमी में अकबर के आदेश पर दक्षिन भारत के विद्वान नारैन भट जी की मदद से इस मंदिर का निर्मान करवाया था। दूसरी और इस बात को एतिहासिक तोर पर ये का जाता है कि ज्यान वापी मस्जित का निर्मान मंदिर के टूटने के बाद में हुआ और मंदिर को तोड़ने का जो ओर्डर था वो औरंग जेब ने दिया था। 1632 में शाजान ने मंदिर का विद्वन्स करने के लिए अपनी सेना को भेजा लेकिन सेना अपने मकसद में कामयाब नहीं हुई इसके बाद औरंग जेब ने 18 अप्रेल 1679 में इस मंदिर को ध्वस्त करा दिया। जिसके बाद करीब 1700 साल तक वहां कोई भी मंदिर नहीं था। वर्तमान में जो बावव विश्वनात का मंदिर है उसका निर्मान महरानी अहिलिया भाई होल करने 1780 में करवाया था जैसा मैंने बताया। बाद में महराज और अंजीत सिंग ने 1853 में 1000 किलो सोना वहां डोनीट किया। इस मंदिर में दर्शन करने के लिए आदी शंकराचारी जी, संतेकनाथ जी, रामकृष्ण परभंच जी, स्वामी विवेकानन जी, महरशी दयानन जी, गोस्वामी तुलसिदास जी भी आये थे। अभी यहाँ पर जो काशिव शुनात का मंदिर है, उसके पास में ही ग्यानवापी मस्जिद है, लेकिन आने जाने के रास्ते अलग-अलग डिरिक्शन में है। जाना काशिव शुनात परिसर के गर्भ ग्रह के पास नंदी जी की मूर्थी के ठीक सामने है, और व्यास जी के तहे खाने के अंदर भगवान शिव जी, भगवान गणिश जी, कुबेड जी, हनुवान जी और मागंगा जी की मगरमच की सवारी वाली मूर्थियां है। व्यास परिवार को ग्यान वापी परिसर का तेह खाना अंग्रेजों से मिला, अंग्रेजी हकूमत ने तेह खाने वाला हिस्सा हिंदू पक्ष को दिया और उपर का जो हिस्सा था वो मुसल्मानों को दिया, उस वक्त व्यास परिवार ग्यान वापी के ठीक बगल में रहता ऐसी trending बातों के लिए देखते रही है आर्जिकार्थिक एक्स्टास